आज मैं आप लोगों को एक अमेजिंग स्किन वाइटिनिंग फॉर्मूला दिखाऊंगी इसे आप कोई भी पार्टी में जाने से पहले यूज कर सकते हैं इससे आपको इंस्टन्ट रिजल्ट मिलेगा साथ ही आपके डार्क स्पोर्ट्स, ब्लाक स्पोर्ट्स, एकने स्कर्स और ब्लेमिशस भी ट्रिट होगा ये एक नैचरल फेशियल ब्लीच है और इसका कोई साइड एफिक्ट भी नहीं है रेगुलर इसके यूज से आपके संटन कम्प्लीटली रिमूव हो जाएगा और आपके स्किन गोडी, निखरी और दमकदार बनेगी तो चलिए शुरू करते हैं पर इसके पहले फ्रंस आप मेरे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लीजिए ताके मेरे किसी भी फाइदे मंद वीडियोस को आप मिस ना करें इसके लिए सबसे पहले एक पोटाटो यानि के आलू लेके इसे पील उप करके छोटे छोटे चोटे टुकरों में काट लीजिए पोटाटो में माइल्ड ब्लीचिंग प्रपरटीज होते हैं जो मलमाइन प्रडक्शन को रिड्यूस करता है साथ ही हैपर पिग्मेंटेशन को लो करता है और स्किन टौन को लाइटन करता है पोटाटो में विट्यामिन सी होता है जो कुलाजन प्रडक्शन को बूस्ट करता है जिससे स्किन इलास्टेसिटी मेंटेन होता है पोटाटो में केटेकोलाइस एंजाइम होते हैं जो डार्क स्पोर्ट्स, प्लैमिशस और एक्नेस कर्स को रिडियूस करता है अब इन पोटाटो पीसेस में थोड़ा सा रोज वाटर यानि गुलाब चल एट करके इन्हें ग्राइंड कर लीजिए अब इस पेस्ट में अगर आपकी स्किन ओईली है तो थोड़ा सा लेमन जूस और अगर आपकी स्किन ड्राइ है तो थोड़ा सा हनी एट करके मिक्स कीजिए और अगर आप की स्किन नॉर्मल है तो आप इस पोटाटो पेस्ट में हानी और लेमन दोनों ही एड़ कर सकते हैं या फिर इन दोनों को बिना एड़ किये ही सिर्फ पोटाटो और रोले तो अधिस यगता है शवर कमल्स को आयोग, коли झाल जह पो उनक है, कि और है और में जो ब मेंग़.. क्वरे उनक शितरा सह स刚 प たभ एस्noस को से प्रोब है झाल झाल